सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है नई रेसिपी में। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं गुलाब जामुन, वो भी छोटी क्वांटिटी में किस तरीके से बनाई जाती है, घर पे बना के दिखाएंगे आपको कि छोटी क्वांटिटी में कैसे बना सकते हैं आप घर पे आसान तरीके से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक पैन। पैन में हमने एक लीटर दूध डाला है। दूध को हमने उबाल लेना है। तो यहाँ पे हमने एक लीटर दूध ले लिया है और इसको हमने उबाल लेना है। तो इस तरीके से उबाल लेना है अच्छी तरीके से। जब तक के लिए उबाल आना आ जाए तब तक के लिए वेट कर लेते हैं। तो ये देखिएगा इस दूध हमारा जो है यहाँ पे यहाँ पे दूध हमारा जो उबल चुका है। तो उबलने के बाद में हमने गैस का फ्लेम जो है वो हमने बंद कर दिया है। तो यहाँ पे हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया। अब इस दूध को हमने ठंडा करना है, यानी बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, बस हल्का गुनगुना सा गर्म हो ताकि जितना कि आपकी हाथ सह सके उतना गर्म होना चाहिए, बिल्कुल ठंडा नहीं करना है। तो इसे हम साइड में रखते हैं, तब तक के लिए हम चाशनी बनाते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक छोटा पतीला लिया है और उसमें हमने डाला है एक कप पानी, यानी 200 ग्राम पानी डाला है। और यहाँ पे हमने थोड़ा सा पानी गर्म कर लिया है और गर्म करने के बाद में एक कप हमने शुगर डाला है, यानी 200 ग्राम हमने शुगर डाला है। तो यहाँ पे हमने इसको चाशनी बना लेना है। तो चाश जब तक लिए हमारे शुगर गल रहा है तब तक के लिए हम वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने शुगर थोड़ा बनाया है क्योंकि हमारे पास पुरानी चाशनी जो है वो पड़ी हुई है, गुलाब जामुन वाली चाशनी हमने कल की हमारी पड़ी हुई है, तो इसमें हम वो डाल देंगे। अगर आप एक लीटर दूध का गुलाब जामुन बनाते हैं तो आपको कम से कम 400 ग्राम शुगर डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारे पास पुरानी चाशनी पड़ी थी, तो यहाँ पे देखिए हमारी चाशनी जो है बिल्कुल बन के रेडी हो चुकी है। तो गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया। अब इसमें हम फ्लेवर के लिए डालेंगे इसमें थोड़ा सा केवड़ा जल। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा केवड़ा जल डाल दिया है और इस चाशनी को हम बिल्कुल सेट कर देंगे। तो यहाँ पे चाशनी हमारी बिल्कुल सेट हो चुकी है और अब हम इसको चाशनी को साइड में रखते हैं। दूध हमारा ठंडा हो चुका होगा। तो यहाँ पे देखिए दूध हमारा जो है वो ठंडा हो चुका है। देखिए उंगली डाल के बस उतना गर्म होना चाहिए जितना कि आपका हाथ सह सके, तो उतना ही गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा दूध बिल्कुल परफेक्ट ठंडा हो चुका है और उसके बाद में हम यहाँ पे तेजाब लिए हैं। तो ये हमारा पनीर वाला मसाला है, मार्केट में कहीं पे भी आपको आसानी से मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमने बहुत थोड़ा सा डाला है, यानी दो चम्मच हमने तेजाब लिया है पनीर मसाला और एक गिलास हमने पानी डाला है। तो ये क्या होता है, खटासपन इसका बहुत कम हो जाता है, तो पनीर हमारा बिल्कुल परफेक्ट बनता है। तो ज़्यादा खट्टापन करेंगे तो गुलाब जामुन जल्दी ख़राब होने का डर होता है। तो इस तरीके से हमने थोड़ा थोड़ा करके इसे डाल के इसे हमने दूध को फाड़ लेना है। तो ये देखिए दूध हमारा इस तरीके से धीरे धीरे करके फाड़ेंगे और यहाँ पे देखिए दूध हमारा बिल्कुल फट चुका है और इसे पनीर को बहुत ही सॉफ्ट पनीर बनाया जाता है। जिस तरीके से मार्केट में मिलता है उस तरीके से नहीं है। गुलाब जामुन वाले पनीर जो है वो बहुत ही सॉफ्ट बनाया जाता है, इसीलिए इसको दूध ठंडा करके फाड़ा जाता है। तो इसे हमने पकने के लिए छोड़ दिया था। तो ये हमारा पनीर जो है ये दो से तीन मिनट के बाद ये पक के बिल्कुल सेट हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए पनीर हमारा बिल्कुल सेट हो चुका है। तो इसको अब हम छान लेते हैं।
तो इसको हम एक कपड़े में इसे हम छान लेंगे। ये देखिए हमने छाननी लगाई है और इसके ऊपर हमने लगाया है मलमल का कपड़ा। तो यहाँ पे इस कपड़े में हम इसे पून लेंगे, यानी छान लेंगे अच्छी तरीके से, इसका पानी सारा हम निकाल देंगे। तो ये देखिए हमने पनीर सारा डाल दिया है। अब हम इसको हाथों से निचोड़ के अच्छे तरीके से हम इसे निकाल लेंगे और पनीर जो है वो बिल्कुल इसका पानी निकालना होता है। तो इस तरीके से हम इसका पानी निकाल लेंगे अच्छी तरीके से। इस तरीके से छाननी को उल्टा करके हम थोड़ा सा पानी निकाल लेते हैं। उसके बाद में हम इसके हाथों से इसे निकालेंगे, यानी थोड़ा थोड़ा करके हाथ से दबा के हम इसको अच्छे तरीके से इसका सारा पानी निकाल लेंगे। देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे हमने पानी सारा निकाल लिया है और हमने एक प्लेट में इसे मैश करना है। तो यहाँ पे हमने एक प्लेट लिया है और इसमें हमारा पनीर जो है, ये देखिए बिल्कुल हमने इसका पानी सारा निकाल लिया है। तो अब हम इस पनीर को मैश करेंगे। तो इस तरीके से हम पनीर को मैश कर लेंगे ताकि इसमें कोई दाना नहीं होना चाहिए। बिल्कुल अच्छी तरीके से हम इसे मैश कर लेंगे हल्के हाथों से। इस तरीके से बिल्कुल हल्के हाथों से इसे हम मैश कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कि पनीर जो है हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से मैश हो चुका है। तो अब हम इसे फैला देते हैं थोड़ा सा, इसमें मसाले वगैरह ऐड करेंगे। तो अब हम इसमें अपने मसाले वगैरह ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास सवा सौ ग्राम पनीर है। तो यहाँ पे हमने बारह ग्राम शुगर डाला है और बारह एम एल घी, बारह ग्राम हमने डाला है शुगर और बारह ग्राम ही हमने घी डाला है, यानी बारह एम एल घी और बारह एम एल शुगर। तो इसको भी अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे, इसी में मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे इसे अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने एक चुटकी मीठा सोडा डाला है, एक चुटकी से भी बहुत कम है। और उसके बाद में हमने थोड़ा सा एक चुटकी बेकिंग पाउडर डाला है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और उसके बाद में इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ देखिए मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें मैदा ऐड करेंगे। तो ये हमारा सवा सौ ग्राम पनीर था, तो हमने इसमें तीस ग्राम मैदा ऐड किया है, यानी तीस एम एल मैदा, यानी तीस ग्राम हमने मैदा ही ऐड कर दिया है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरीके से इसे हम अपना डो रेडी कर लेंगे।
इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे मैदा और उसके बाद में ऐड करेंगे हम इसमें थोड़ा सा कस्टर्ड पाउडर। तो अभी हम पहले मिक्स कर लेते हैं इसमें अच्छी तरीके से। इसके फ्लेवर के लिए हम थोड़ा कस्टर्ड का पाउडर भी यूज़ करेंगे। आपके पास है तो ठीक है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने आधा चम्मच कस्टर्ड पाउडर ऐड किया है। इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल अच्छी तरीके से इसमें दाने वगैरह नहीं होने चाहिए। बिल्कुल अच्छी तरीके से हम इसे मैश करके इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और अपना डो जो है बिल्कुल हम रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए डो हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसकी इसे साइड में रखते हैं और अपनी क्लीन बॉल बनाएंगे। तो ये हमारा डो हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम इसके छोटे-छोटे से क्लीन बॉल बना लेते हैं गुलाब जामुन के साइज़ के। जिस साइज़ के आपको बनाने हैं उस साइज़ के बना सकते हैं, छोटे बड़े घर में बनाने के लिए छोटे बड़े कोई भी साइज़ का आप बना सकते हैं, जो साइज़ आपको बनाना हो। तो यहाँ पे मैं मार्केट वाले साइज़ ही बनाऊँगा। तो इस तरीके से हम छोटे-छोटे पीसेस में इसे तोड़ लेंगे। तो ये देखिए छोटे-छोटे पीसेस में हमने इसे तोड़ के बॉल्स बना लिए हैं। अब हम इसके क्लीन बॉल बनाएंगे। दोनों हाथों से इसको पहले अच्छे से मल के और उसके बाद में हल्के हाथों से इसे क्लीन किया जाता है। हल्के हाथों से इसे हम क्लीन कर लेंगे। और ये देखिए कि ये देखिए हमारा क्लीन बॉल बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो सेम तरीके से हम दूसरा तीसरा भी बना लेंगे इसी तरीके से। तो ये देखिए हमने इसी तरीके से सभी बॉल्स रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमने इसी तरीके से सभी बॉल्स हमने रेडी कर लिया है। और ये देखिए कितना बढ़िया क्लीन बॉल, बिल्कुल फटी नहीं होनी चाहिए, क्लीन बॉल होना चाहिए बिल्कुल। और अब हम इसको फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया है और कढ़ाई में हमने रखा है ऑयल। ऑयल को रखना है हमने गर्म होने के लिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा गर्म होना चाहिए, बिल्कुल हल्का सा गर्म होना चाहिए, यानी कि लो टेम्परेचर पे इसे बिल्कुल हल्का सा गर्म करेंगे। ये देखिए कि हम ऑयल हमारा गर्म हो चुका है बिल्कुल हल्का सा। देखिए इसमें बबल्स भी नहीं आ रहे हैं, तो हल्के हल्के से बबल्स आने चाहिए, बिल्कुल हल्के से बबल्स आने चाहिए। तो बिल्कुल हल्के हल्के से यहाँ देखिए हमने सभी गुलाब जामुन जो है वो डाल दिए हैं बिल्कुल हल्के तेल में, मैंने लो टेम्परेचर पे। अब देखिए बिल्कुल हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं। तो अब हम इस तरीके से हिलाएंगे ताकि गोलियों में जो हमारा बैचला होता है वो गोलियों में इसमें नहीं लगना चाहिए। तो पहले हम इसे गोल गोल घुमाएंगे जब तक के लिए वो ऊपर नहीं आ जाते।
तो ये देखिए हमारे बॉल्स जो हैं गुलाब जामुन वो सभी ऊपर आ चुके हैं। तो हम एक मिनट के लिए गैस का फ्लेम हाई पे कर देंगे। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम हाई पे कर देंगे ताकि उसकी ऊपर वाली लेयर जो है वो थोड़ी सी टाइट हो जाए। तो जब तक के लिए गुलाब जामुन ये फ्राई हो रहे हैं तब तक के लिए हम चाशनी को देख लेते हैं एक बार। तो चाशनी जो हमने बनाई थी हम उसमें पुरानी चाशनी ऐड करेंगे। तो ये देखिए हमारे पास पुरानी चाशनी पड़ी हुई थी, यानी इसमें भी 200 ग्राम पानी और 200 ग्राम ही शुगर है, तो हमने इसमें ऐड कर दिया। आपके पास अगर पुरानी चाशनी पड़ी है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, या जलेबी या कोई मोटी बूंदी वगैरह में आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए गुलाब जामुन हमारे जो है इसकी लेयर जो है ऊपर से वो टाइट हो चुकी है। तो गैस का फ्लेम हमने फिर से लो पे कर दिया है बिल्कुल। अब हम इसे धीरे धीरे इसको हम पकाएंगे, यानी 10 से 15 मिनट तक इसे हम धीरे धीरे फ्राई करेंगे। इस तरीके से हमसे धीरे धीरे हिलाते रहना है बराबर, ताकि बॉल्स जो हैं हर तरफ से बिल्कुल एक रंग का होना चाहिए, कहीं से ऐसा बिल्कुल एक रंग का होना चाहिए। इसलिए इसको हिलाते रहना है ताकि नीचे से लाल और ऊपर से चिट्टा ना रह जाए, इसलिए इसको बराबर हिलाते रहना है। तो ये देखिए कि गुलाब जामुन हमारे बिल्कुल ब्राउन हो चुके हैं। इसे हम थोड़ा सा और ब्राउन करेंगे। तो ये देखिए गुलाब जामुन जो है हमारे बिल्कुल परफेक्टली ब्राउन हो चुके हैं और इसको गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो पे ही पकाए हैं। इसको पकने में करीब से 10 से 15 मिनट लगता है। तो यहाँ पे देखिए गुलाब जामुन जो हमारे बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। तो हम आपको एक पीस चेक करके दिखा देते हैं कि एक पीस चाशनी में डाल के आपको हम चेक कर इस तरीके से चेक कर लेना है। तो ये देखिए कि हमने चाशनी में डाल दिया, इसमें कोई चिप वगैरह इसमें नहीं पड़ रहा है। तो ये गुलाब जामुन जो हमारे परफेक्टली बन चुके हैं। तो गुलाब जामुन हमारे परफेक्ट बन चुके हैं। आप इस तरीके से एक पीस डाल के पहले चेक कर लें ताकि इसमें कोई चिप वगैरह ना पड़ जाए इस तरीके से। तो अब हम इसे सभी को सभी गुलाब जामुन निकाल के हम चाशनी में डाल देंगे। गुलाब जामुन हमारे सब सही हैं तो इसलिए हम चाशनी में डाल देंगे। तो ये देखिए हमने सभी गुलाब जामुन चाशनी में डाल दिया है। चाशनी में डालने के बाद हम इसे थोड़ी इस तरीके से हिला देंगे ताकि चाशनी जो है इसके अंदर तक अच्छे से भर जाए। इसे हम फुल नाइट के लिए छोड़ भी देंगे। तो ये देखिए हमने इसे हिला दिया। अब हम क्या करेंगे, इसे हम यहीं पे रख देंगे, इसे हम फुल नाइट के लिए छोड़ देंगे। इसे हम सुबह ठंडा हो जाएगा तो निकालेंगे। तो ये देखिए ये बिल्कुल गुलाब जामुन जो है हमारे ठंडे हो चुके हैं और देखिए फूल के कितने बड़े-बड़े से हो चुके हैं, यानी इसके अंदर चाशनी अच्छे से भर चुकी है, अच्छे से इसमें चाशनी भर गया है। और एक एक पीस करके हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कितनी बढ़िया और कितने रसीले गुलाब जामुन हमारे बिल्कुल बन के रेडी हो चुके हैं।
तो ये देखिए हमने सभी गुलाब जामुन जो है एक प्लेट में निकाल लिया है। मैं आपको कट करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से गुलाब जामुन हमारे जो है वो बने हैं, बिल्कुल परफेक्टली बन चुके हैं और अंदर तक जाली किस तरीके से पड़ी हुई है। और ये देखिए अंदर तक जाली एकदम परफेक्ट पड़ चुका है। हाँ एक बात और, जो शुगर और घी पनीर में डाला जाता है वो इसलिए डाला जाता है ताकि अंदर तक इसमें जाली पड़ जाए अच्छे से। तो ये देखिए इसीलिए हमने शुगर और घी डाला था ताकि अंदर तक जाली अच्छे से इसमें पड़ जाती है, जाली अच्छे से पड़ जाता है, इसलिए शुगर और घी ऐड किया जाता है। तो हम इसे सर्व करने वाली प्लेट में लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने सर्व करने वाली प्लेट में लगा दिया है। इसके ऊपर हम गार्निश करने के लिए पिस्ता लगाया। आप इस पर बुरादा वगैरह भी लगा सकते हैं या कुछ भी आप इस पर बुरादा भी, कोकोनट बुरादा भी डाल सकते हैं या कोई ड्राई फ्रूट अंदर भर के भी बना सकते हैं, जैसे सौगी वगैरह भी अंदर इसमें डाल के अच्छे से बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए गुलाब जामुन जो हमारे हैं बिल्कुल परफेक्ट सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। कहीं पे आप गेस्ट को घर में बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी और मार्केट वाले गुलाब जामुन आप भूल जाएंगे। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। हाँ, हलवाई वाली रेसिपीज और भी मेरे चैनल पे अपलोड हैं।
तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाला बटन जरूर दबा लें ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली वीडियोस हैं वो आपको मिलती रहे। तो thank you so much guys, मिलते हैं।